Hello you all, this is Mahesh Kumar and in today's video we are going to study the poem A Thing of Beauty. Okay, A Thing of Beauty is a beautiful poem which is composed by John Keats. Okay, तो इस वीडियो में हम पहले तो पोएट का शॉर्ट एड्रेस देखेंगे, ओके, उसका शॉर्ट इंट्रोडक्शन देखेंगे और उसके बाद फिर इसकी पूरी पोएम की समरी देखेंगे शॉर्ट में, और उसके बाद फिर लाइन बाय लाइन इसका मीनिंग और एक्सप्लेनेशन देखेंगे, उसमें कौन-कौन सी पोएटिक डिवाइसेस यूज़ हुई हैं वो देखेंगे, और उसके बाद जो कुछ, अ, टिपिकल वाले वर्ड्स इसमें यूज़ हुए हैं उनको देखेंगे, जिससे कि आपके अंडरस्टैंडिंग में कोई कमी ना रह जाए। ओके, उसके बाद यहाँ कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। Okay, John Keats was born in 1795। Okay, ये ब्रिटिश पोएट थे। 1795 में इनका ब्रिटेन में जन्म हुआ और 1821 में इनकी डेथ हो गई थी due to tuberculosis. Okay, tuberculosis इनके घर में ही बीमारी थी और कई इनके परिवार के मेंबर्स इससे ख़त्म हुए, इससे डेथ हुई उनकी। Okay, uh, he is considered to be a second generation British romantic poet. Okay, ये एक रोमांटिक पोएट हैं और सेकेंड जनरेशन के पोएट माने जाते हैं along with Percy Bysshe Shelley and Byron etcetera. Okay, इनका क्योंकि जैसे आपने देखा बहुत कम उम्र में लगभग 25 इयर्स की एज में इनकी डेथ हो गई थी, तो इसलिए कुल 4 साल के लिए इनकी जो कंपोजिशंस थी वो पब्लिश हो पाई और इसीलिए, अ, जीते जी इनको बहुत ज़्यादा पहचान नहीं मिल पाई। ओके, अधिकतर जो इनकी पहचान है वो डेथ के बाद जो इनकी पोएम्स फेमस हुई हैं उनसे हुई है। Although trained to be a surgeon, Keats decided to devote himself wholly to poetry. ये असल में इन्होंने पहले तो सर्जन की ट्रेनिंग ली थी, पढ़ाई की थी डॉक्टर की, लेकिन बाद में इन्होंने डिसाइड किया कि नहीं, मेरा इंटरेस्ट पोएट्री में ज़्यादा है और मैं पोएट बनूंगा। Keats' secret was his power to sway and delight the readers lies primarily in his gift for perceiving the world and living his moods and aspirations in terms of language. तो इनका जो मेन जो हथियार है जो रीडर्स को कैप्टिवेट करने वाला है वो है ये कि ये सेंसुअल पोएट हैं और अपने वर्ड्स के, अपने ब्यूटीफुल वर्ड्स से एक ऐसी कैप्टिवेटिंग इमेज क्रिएट करते हैं जो उनके रीडर्स को, अ, मोहित कर लेती है, उनको, अ, बहुत अच्छी लगती है। ओके, ये इनके जो मेन पॉइंट्स हैं वो हैं। नेचुरल इमेजरी में बहुत माहिर हैं कि बहुत ही शानदार ढंग से कल्पना करते हैं, जैसे कि आप इस पोएम में भी देखेंगे। ओके, तो ये इनका शॉर्ट एड्रेस था। अब चलिए देखते हैं कि आखिरकार इसकी समरी क्या है, या पोएट जो है वो इस पोएम में जो दी गई पोएम है जो हम स्टडी करने जा रहे हैं, आखिर उसमें किन मेन चीज़ों को दिखा रहा है, किन मेन चीज़ों पे उसका जोर है। Okay, the present poem is actually an excerpt of Keats larger epic poem Endymion. Okay, एक बड़ी पोएम है एंडाइमियन, उसका एक हिस्सा ये यहाँ पे लिया गया है, उसी का एक एक्सर्प्ट है। In which Endymion, a beautiful young shepherd and poet who lived on Mount Latmus. Endymion उसमें एक शेफर्ड का नाम है जो कि माउंट लैटमस पे रहता है और बहुत ही सुंदर सा व्यक्ति है। उसको सिंथिया के दर्शन होते हैं। सिंथिया उसको आ, सपने में दिखाई देती है जो कि मून गॉडेस मानी जाती है, और वो उससे मोहित हो जाता है। He was enchanted by her beauty. The enchanted youth resolved to seek her out and so wandered away through the forest and down under the sea. और वो उसकी खूबसूरती से मोहित होकर के उसको ढूँढने निकल पड़ता है, सारे जंगलों में हर जगह ढूंढता है, यहाँ तक कि समुद्र में भी। This poem depicts thoughts and idea of the enchanted hypnotized young shepherd about beauty and its attributes. तो इस पोएम में हम देखते हैं कि एक जो सिंथिया की ब्यूटी से हिप्नोटाइज्ड जो पर्सन है उसके आखिरकार ब्यूटी के बारे में क्या विचार हैं, वो क्या सोचता है ब्यूटी के बारे में। Keats, being a romantic poet, takes the idea of beauty deeper and wider vis-a-vis nature. According to him, nature's beauty is not limited to the colorful flowers, attractive sceneries, agile animals, and living vibrant water bodies. It is something more. Nature is beautiful in its every and each aspect. It is bounteous in its gifts to the humanity, and that every gift too is full of beauty. It helps develop and sustain life here on earth. So it is useless to go for the minute details. We may say in short that whatever natural is beautiful, whatever is natural is beautiful, and whatever is beautiful is a source of everlasting pleasure and happiness. What is not said directly is that we should take care of nature and should not do anything which do affect it negatively. Because nature stands for life, anything done inconsistent with nature would potentially result in havoc. It may invite the fury of nature, which could result in a threat for the very existence of life. तो ये समरी थी इस पोएम की, जिसमें पोएट हमें बताता है कि आखिरकार ब्यूटी क्या है और आखिरकार क्यों हमें ब्यूटीफुल चीज़ों को उतनी ही मेहनत से, उतने ही ध्यान से उनकी केयर रखनी चाहिए, उनको संभाल के रखना चाहिए। ओके, तो जो ये लाइन की, जो पहली लाइन से जिससे शुरुआत हो रही है पोएम की, ये बहुत ही, अ, one of the most quoted lines है, है ना, one of the most quoted lines of the world, है ना। किसी भी लैंग्वेज में सबसे ज़्यादा कोट की जाने वाली चीज़ों में से, अ, एक लाइन है ये, a thing of beauty is a joy forever, है ना। कोई भी खूबसूरती की चीज़ यानी कोई भी सुंदर चीज़ जो है वो हमेशा हमेशा के लिए एक खुशी का कारण होती है, खुशी की वजह होती है। इट्स लवलीनेस इंक्रीजेज, है ना, दिन ब दिन उसकी जो लवलीनेस है वो बढ़ती जाती है, वो कम नहीं होती एज के साथ या किसी और वजह से, है ना। जो दूसरी चीज़ें हैं बहुत सारी, जो स्पेशली जो ह्यूमन मेड थिंग्स हैं बहुत सारी, वो फेड हो जाती हैं टाइम के साथ और, अ, कहीं ना कहीं उनकी ब्यूटी भी उतनी आकर्षक नहीं रहती, उतनी मोहित करने वाली नहीं रहती। But it is not so with the things which are natural. It will never pass into nothingness but will keep a but will keep a bower quiet for us and asleep. Okay, तो आगे एक बावर की जिक्र आई है। बावर क्या है? एक कूल और, अ, शेडी प्लेस को कहते हैं, स्पेशली जो पेड़ों के बीच में होता है, पेड़ों के नीचे। ओके, पेड़ों के बीच में भी छाया खूब रहती है, या फिर पेड़ों को कई सारे जैसे पेड़ हों या कोई एक बड़ा ही पेड़ हो और वहाँ बहुत अच्छी सी छाया हो रही हो, घनी छाया हो रही हो, तो वहाँ आपको बहुत ही राहत मिलती है। खासतौर से गर्मी के सीज़न में, अ, ऐसी जगह की वैल्यू बहुत ज़्यादा समझ में आती है। ओके, तो वो कह रहा है कि देखिए, अगर आप किसी जंगल में जाएँगे, बहुत गर्मी पड़ रही हो, लेकिन अगर आप किसी जंगल में चले गए या किसी भी ऐसी जगह पे चले गए जहाँ खूब घने से पेड़ आप मिल जाते हैं आपको, तो वहाँ क्या होगा, वहाँ आपको राहत के लिए एक बावर मिल जाता है। ओके, वहाँ इतना ठंडा लगता है, इतना सुकून मिलता है कि वहाँ आप गहरी नींद में सो सकते हो, ऐसी गहरी नींद जिसमें खूब सारे मीठे मीठे सपने आए, full of sweet dreams. And health, और इसके साथ ही साथ आपके, आपके शरीर को भी बहुत आराम मिलता है, यानी आपकी हेल्थ के लिए वो बहुत ही फायदेमंद रहता है। एंड क्वाइट ब्रीदिंग, और भरपूर ऑक्सीजन मिलने से आप आराम से वहाँ सांस ले सकते हो।
है ना। सारे जो एटमॉस्फेयर में जो हमारा ढेर सारा हमने पॉल्यूशन फैला रखा है उस सबसे दूर हम अगर ऐसी जगह पे पहुँचते हैं तो हमें भरपूर ऑक्सीजन मिलती है, भरपूर छाया मिलती है, हमारी, हमारे तन मन दोनों को ही सुकून मिलता है। Okay, therefore on every morrow are we wreathing a flowery band to bind us to the earth. Okay, तो पोएट कह रहा है कि इस तरह से अगर आप नेचर के करीब जाते हो तो नेचर में आपको बहुत कुछ मिलता है जो आपको सुकून देता है। जैसे कि हम रोज सुबह लगभग फूलों की या तो माला बनाते हैं या फूल इकट्ठा करते हैं और भगवान को चढ़ाते हैं, या, अ, जो भी जिस भी धर्म में हम हैं तो वहाँ अक्सर फूलों को इस्तेमाल किया जाता है। ओके, तो, अ, ये फूलों को चाहे कलेक्शन करके आप रीडिंग करके उसकी माला बना लें, चाहे उनको दूसरी तरह से इस्तेमाल करें, ये कुछ और नहीं है बल्कि धरती के साथ ही जुड़ने का हमारा एक तरीका है। Okay, because we are so close to nature, to the mother earth, and, uh, to depict, to show that, uh, bonding with the mother earth, okay, we, uh, wreathe flowers into, uh, a garland. Okay, हम ताकि अर्थ के अपनी मदर नेचर के करीब रहें। Spite of despondence of the inhuman dearth of noble natures of the gloomy days, of all the unhealthy and over darkened ways made for our searching, yes, in spite of all. Okay, तो यहाँ कुछ नेगेटिव चीज़ें दे रखी हैं। वो कह रहा है कि भले से दुनिया में बहुत सारी निराशा भरी हो, बहुत सारे दुख परेशानियाँ भरी हों, ओके, चाहे, अ, अ, जो ह्यूमनली जो क्वालिटीज़ हैं, जो इंसानी गुण हैं, उनकी बहुत कमी हो गई हो, डर्थ, इनह्यूमन डर्थ, जो इंसानी गुण हैं उनकी नोबल नेचर्स की बहुत कमी हो गई है। नोबल नेचर्स यानी इंसानी गुण जैसे दया, कोऑपरेशन की भावना और दूसरी ऐसी सारी चीज़ें, तो भले से उन चीज़ों की बहुत कमी हो गई हो, भले से बहुत ख़राब से दिन चल रहे हों, कि भले से बहुत ज़्यादा अनहेल्दी और डार्केंड से एस्पेक्ट क्रिएट हो गए हों, लेकिन इन सब के बावजूद भी some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits. तो इनको कंपेयर किया गया है, जो गलत चीज़ें हैं वो कंपेयर की गई हैं कहीं ना कहीं डेड बॉडी से, और सॉरी डेड बॉडी के ऊपर जो पड़ा हुआ होता है कवर, उससे पॉल से कन्वर्ट, अ, पॉल से कवर की गई हैं, एक तरह से पॉल से, अ, कंपेयर की गई हैं, सॉरी, जो नेगेटिव थिंग्स हैं, यहाँ सारी नेगेटिव थिंग्स आई हैं ये कई सारी, अ, तीन चार लाइंस में, तो इन सबको कंपेयर किया गया है पॉल से। Pall is a cover which is put on the dead body और द कॉफिन। के कोई भी ऐसा कपड़ा, कोई भी ऐसी चीज़ जो डेड बॉडीज़ के ऊपर या कॉफिन वगैरह के ऊपर डाली जाती हो, उसको हम पॉल कहते हैं।
तो इनको कवर किया, इनको कंपेयर किया है पोएट ने पॉल से, और वो कह रहा है कि भले से ये सारी चीज़ें हैं और जो ये किसकी तरह है, पॉल की तरह से हैं, लेकिन फिर कोई नेचर की कोई सुंदर चीज़ आती है और वो क्या करती है, some shape of beauty moves away the pall, है ना, वो उसको हटा देती है। नेचर की शेप में कोई ब्यूटी आती है, कोई ब्यूटीफुल एस्पेक्ट आता है और इनको, अ, ख़राब चीज़ों को हटा देता है। From our dark spirits such the sun, the moon, the trees old and young, sprouting a shady boon for simple sheep and such are daffodils. Okay, तो यहाँ पोएट कह रहा है कि इसी तरह से, अ, हमारी जो डार्क स्पिरिट्स हैं फिर वो एकदम से लाइट हो जाती हैं, वो एकदम से हम प्लेजेंट मूड में आ जाते हैं। और ऐसी चीज़ें और कौन-कौन सी हैं, मतलब जो इस तरह से पॉल को हटाने का काम करती हैं, जो नेचुरल थिंग है, नेचुरल थिंग्स ऑफ ब्यूटी हैं, वो कौन-कौन सी हैं आखिरकार? तो वो कौन सी हैं? Such the sun, the moon, trees old and young. Nature में जो भी एस्पेक्ट्स हैं, जो मेजर एस्पेक्ट्स हैं, यहाँ पोएट ने सिर्फ वही लिए हैं, सन, मून और इसी तरह से ट्रीज को लिया है, sprouting and shady boon, okay, पेड़ों को स्प्राउटिंग करते हुए दिखाया गया, उनको फलते फूलते दिखाया गया, ओके, और वो फिर शेडी बून, अ, हमारे लिए तैयार कर रहे हैं ना, जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं वैसी वैसी वो शेड तैयार करते जाते हैं। यहाँ अभी फ्रूट्स वगैरह की बात नहीं कर रहा, वो हर्ब्स जो हमें मिलती हैं, बहुत सारी मेडिसिन्स मिलती हैं पेड़ों से, उनकी बात भी नहीं कर रहा, यहाँ भी कुछ, कुछ ही चीज़ों की बात कर रहा है जो एकदम डायरेक्ट बेनिफिट्स हैं उनकी बात कर रहा है। तो कह रहा है कि ये चीज़ें जो हैं, sun, moon, trees, old and young, ये सब जो कुछ एस्पेक्ट्स हैं नेचर के, ये इन चीज़ों को, जो नेगेटिव चीज़ें हैं उनको कंट्रोल करने का काम करते हैं, उनके नेगेटिव इफेक्ट को, अ, लेसन करने का काम करते हैं, समाप्त करने का काम करते हैं। For simple sheep and such are daffodils with the green world they live in and clear rills. तो ये जो है, ये चीज़ें जो हैं क्या हैं, ये सभी के लिए सुख देने का काम करती हैं। यहाँ तक कि जो सिंपल शीप हैं उनके लिए भी शेड वगैरह मिलती है पेड़ों से। और इसी तरह से जंगलों में ना ग्रीन वर्ल्ड यूज़ किया गया है जंगलों को दिखाने के लिए, जंगलों को डिपिक्ट करने के लिए। तो कह रहा है कि ऐसे ही अगर आप जंगलों में जाएँगे तो वहाँ आपको डैफोडिल्स मिलेंगे। डैफोडिल्स बहुत ही सुंदर तरह के फूल होते हैं। ऐसे ही वहाँ पे क्लियर रिल्स मिलेंगी, छोटी-छोटी, अ, जो बरस, अ, जो सीजनल रिवर्स होती हैं वो मिलेंगी। रिवर्स मतलब छोटी-छोटी करंट, अ, कुछ जगह से स्पेशली पहाड़ी एरियो से निकलती हैं, बहुत ही साफ पानी होता है, ठंडा पानी होता है। Okay, they are called rills. तो, अ, वहाँ पे आपको क्लियर रिल्स मिलेंगी। That for themselves a cooling covert make, against the hot season, है ना। और ये क्या है, ग्रीन, चाहे वो शेड हो, चाहे डैफोडिल्स हो, है ना, ये सीनरी हो, ग्रीन वर्ल्ड हो, पूरा जंगल हो, या फिर क्लियर रिल्स हो, ये सब मिलके क्या करते हैं, ये एक कूलिंग इफेक्ट क्रिएट करते हैं। कूलिंग इफेक्ट किसके against? Cooling effect against the hot season, summer hot season, है ना, जो बहुत ही दुखदाई। अब तो खैर बहुत मॉडर्न ज़माना आ गया, हमने बहुत सारी सुख सुविधाएँ अपने मेंटेन, मेंटेन कर ली हैं ना साइंस का यूज़ करते हुए, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पोएट ने जब ये, अ, पोएम लिखी है तो उसको 200 साल से ज़्यादा हो चुके हैं, 200 साल से ज़्यादा तो उसको मरे हुए भी हो गए, 1821 में उसकी डेथ हुई थी। ओके, तो 200 साल पहले ऐसी कंडीशंस नहीं थी और नेचर की फ्यूरी, नेचर के जो भी, अ, एक्सट्रीमिटीज़ हैं उनसे बचने के लिए हमारे पास इतने ज़्यादा साधन नहीं थे। ओके, तो इसीलिए जो नेचर में ही जो चीज़ें हैं उन्हीं की बात की जा रही है। यहाँ की जो गर्मी है, गर्मी का जो हॉट सीज़न है, उससे मुक्ति देने के लिए, उससे राहत देने के लिए नेचर में ही हमें बहुत कुछ मिलता है। और वो क्या मिलता है, है ना, ये शेडी ट्रीज मिलेंगे जो कि शेड देंगे हमें, जो कि किसी बूंद से कम नहीं है। ऐसे ही, अ, डैफोडिल्स मिलेंगे जो हमारी आँखों को सुकून देगा, हमारे मन को सुकून देगा, सुंदर चीज़ दिखाई देगी। ग्रीन वर्ल्ड मिलेगा, ग्रीन वर्ल्ड यानी जंगल मिलेगा, जिससे हमें बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इसके अलावा क्लियर रिल्स और कूलिंग कवर्ट, अ, तैयार करेंगे, ये सब मिलकर के एक कूलिंग कवर्ट, एक कूलिंग सा प्लेस, कूलिंग सा माहौल क्रिएट करेंगे, जिससे कि हमें गर्मी से राहत मिल सके। यहाँ देखिए ये सारी चीज़ें आपको राहत देने वाली चीज़ें हो सकती हैं। और आप, अ, सिंबॉलिकली अगर देखें तो जो गर्मी का सीज़न दिखाया गया है, ये ख़राब दिन हो सकते हैं या दुख परेशानियाँ हो सकती हैं, तो उनके अगेंस्ट भी पोएट कह रहा है कि ये सारी चीज़ें हमें मिल करके, अ, फ़ायदा पहुंचाती हैं। जैसे कि आज भी आप देखोगे सूरज की किरणें बहुत सारी बीमारियों को वैसे ही कम करती है, है ना, तो इनसे हमें वैसे भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। The midst, the mid forest break rich with sprinkling of fair musk rose blooms. इसके अलावा क्या होगा कि जैसे जंगल होते हैं, घने जंगल हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो जंगल कंटिन्यूसली जंगल ही रहेंगे। कुछ जगह ऐसा होता है बीच बीच में, अ, कुछ, अ, वाइल्ड पैचेस आ जाते हैं जहाँ की कोई पेड़ वेड़ नहीं होते काफ़ी एरिया में, और ऐसी कंडीशन में वहाँ छोटी छोटी घास या दूसरे पौधे उगाते हैं। ऐसे ही, अ, खाली जगह पे उसने कल्पना की है पोएट ने कि वहाँ पे, अ, मिड फॉरेस्ट ब्रेक में क्या होगा कि, अ, बहुत सारे मस्क रोज खिल रहे होंगे, मस्क रोज ब्लूम्स, है ना। तो उनको देख करके, उनकी खुशबू को सूंघ करके भी हमारा दिन, हमारी जो दुख परेशानियाँ वो बहुत हद तक कम हो सकती हैं। And such too is the grandeur of the dooms we have imagined for the mighty dead.
इसी तरह से देखिए एक ये चीज़ वो है जो कि अनएक्सपेक्टेड चीज़ है, है ना। भले से आपको अभी तक सारी चीज़ें वो ब्यूटीफुल दिखा रहा था और मैन मेड दिखा, वो नेचर मेड दिखा रहा था सारी, लेकिन अब यहाँ एक मैन मेड चीज़ को भी उसने शामिल कर लिया, लेकिन बहुत ही सिंबॉलिकली शामिल किया है। ओके, मैं इस चीज़ को बार-बार कहता हूँ और मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे हैं जहाँ की ये जो, अ, इमेजरी है या जो थोड़ा सा फिलोसफिक पॉइंट है पोएम्स का, वो पूरी तरह से निगलेक्ट कर दिया जाता है। लेकिन जो बड़े पोएट्स हैं अधिकतर उनके पोएम्स जो हैं वो, अ, उनका फिलोसफिकल जो इम्पोर्टेंस है वो कहीं ज़्यादा होता है और वो बहुत ज़्यादा फिलोसफी अक्सर अपनी पोएम्स में रखते हैं। तो वैसे ही यहाँ पे है, देखिए अभी तक आपको नेचर में ही ब्यूटी दिखाई गई थी, अब वो मैन मेड थिंग्स में भी ब्यूटी दिखा रहा है, लेकिन किसमें दिखा रहा है? कोई किसी शानदार बिल्डिंग में नहीं दिखा रहा, किसी बहुत, अ, कोई शा-, बहुत ऊँची बिल्डिंग में, बहुत मतलब भव्य बिल्डिंग में नहीं दिखा रहा, बल्कि किसमें दिखा रहा है? डूम्स में, ग्रे-, ग्रेव्स में। ओके, ग्रेव्स किसकी? जो मार्टियर्स होते हैं उनकी। ओके, तो वो भी हमारे लिए खुशी का कारण है। खुशी का कारण किस तरह से? देखिए कोई भी देश हो, अगर उस देश पे लोग शहीद नहीं हुए हों तो वो देश कब का गुलाम हो गया होता है, या अगर गुलाम था तो उस गुलामी से निकला नहीं होता। तो अगर उस देश के बाशिंदे, उस देश के नागरिक, उस देश के सिटीजन्स अगर आज आज़ादी को एंजॉय कर रहे हैं और दु-, अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, बहुत सारी जो लाइफ के एस्पेक्ट हैं उन सबको जी रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं, तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा रोल किसका है? उस देश के मार्टियर्स का। डोंट फॉरगेट देम। जैसे हमारे देश को भी आज़ाद कराया हमारे देश के शहीदों ने ना, बहुत सारे नाम आपको पता होंगे, मैं यहाँ नाम नहीं गिना रहा। तो वो जो उन लोगों की जो ग्रेव्स हैं वो भी हमारे लिए खुशी का कारण है, वो भी हमें खुशियाँ देती हैं, उन्होंने हमें खुशियाँ दी हैं। We have imagined for the mighty dead, जो डेड पर्सन है ये, उनको उसने माइटी वर्ड से, अ, दिखाया है, डिनोट किया है। ओके, तो यहाँ पे पोएट ने ब्यूटी देखी है किसमें? जो ग्रेव्स हैं किसकी, जो मार्टियर्स हैं उस देश के, उन लोगों की ग्रेव्स में भी, अ, ब्यूटी दिख रही है उसको, और होती है ब्यूटी, है ना, क्योंकि उन दे-, उन लोगों की वजह से ही उस पर्टिकुलर देश के लोग सुखी होते हैं, लाइफ को एंजॉय कर रहे होते हैं। तो वो भी, अ, एक ब्यूटीफुल सीन है। All lovely tales that we have heard और read, an endless fountain of immortal drink pouring unto us from the heaven's brink. इसके अलावा क्या है कि हमने जो भी कहानियाँ ऐसी सुनी हैं जो खुशियाँ देने वाली हैं, है ना, ये इनके अलावा जो पोएम में कुछ चीज़ें दिखाई गई हैं उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं। वो कह रहा है कि all lovely tales that we have heard, इनके अलावा भी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमने पढ़ी या सुनी होंगी। An endless fountain of immortal drink, वो सब क्या है हमारे लिए एक इमॉर्टल ड्रिंक की तरह से, इमॉर्टल ड्रिंक जिसको पी करके आदमी इमॉर्टल हो जाता है, यानी नेक्टर।
जिसे अमृत भी कहते हैं। तो वो एक इमॉर्टल ड्रिंक की तरह से, मतलब उनको आप बार बार सुनते रहिए, वो आपको बार बार खुशियाँ देती रहेंगी। ऐसी अच्छी चीज़ें जो हैं, है ना, जो आप अगर किसी वीर शिवाजी की बात की कहानियाँ सुनोगे या दूसरे और महान लोगों की कहानियाँ सुनोगे तो वो आपको अगर खुशियाँ दे रही हैं तो आपसे, आपके दादाजी को भी उन्होंने उन कहानियों ने खुशियाँ दी होंगी और आपके जो पोते वगैरह होंगे कल को, उनको भी वो खुशियाँ देंगी, यानी कि वो इमॉर्टल स्टोरीज हैं ना, वो भी उसी का हिस्सा है। Pouring unto us from the heaven's brink, और ये एक ऐसे अमृत के समान है जो कि आसमान से एक तरह से स्वर्ग से गिर रहा है हमारी खुशियों के लिए। ओके, तो ये आपकी पोएम थी और उसका ये एक्सप्लेनेशन था। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर हम इसकी पोएटिक डिवाइसेस की बात करें तो राइमिंग स्कीम इसमें A A B B C C हुई है, मतलब जो सिर्फ दो कंटिन्यूस लाइंस हैं बस उनकी आपस में राइमिंग है, बाकी हर बार में चेंज हो रहा है। ओके, लगातार दो कंटिन्यूस लाइंस मैच कर रही हैं, बाकी कोई मतलब वैसा सेट पैटर्न नहीं है। यहाँ ये आ गया, ऐसे यहाँ पे कीप और स्लीप हो गया, ब्रीदिंग रीदिंग हो गया, फिर यहाँ फिर आ गया। कि पिछली लाइन से कोई मैच करे ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपस में दो कंटिन्यूस लाइन हमेशा मैच कर रही हैं। इसके अलावा जो यहाँ पे पोएटिक डिवाइस यूज़ हुआ है वो है, जैसे फर्स्ट है आपका इंजैम्बमेंट, एक ही आइडिया जब कई सेंट एक लाइन से ज़्यादा में रन करता है और पोएट उसको सेपरेट करने के लिए कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं शो लगाता तो वहाँ पे इंजैम्बमेंट होता है। जैसे यहाँ it will never pass into nothingness, आगे भी चल रहा है सेंटेंस लेकिन दोनों जगह पे पोएट ने कोई पंक्चुएशन मार्क यूज़ नहीं किया है, इसलिए इंजैम्बमेंट है। एनाफोरा है, लाइंस की शुरुआत में एक ही वर्ड रिपीट होता है तो एनाफोरा होता है। ओके, ऑफ ऑफ यहाँ पे रिपीट हो रहा है। ऐसे ही यहाँ पे इन्वर्जन है, जब आप सेंटेंस की जो कंपोजिशन है उसको बदल देते हो, है ना, जो सेट ऑर्डर होता है उसको बदल देते हो तो वहाँ पे इन्वर्जन कहा जाता है। जैसे यहाँ आर वी रीदिंग, यहाँ होना क्या चाहिए था, वी आर रीदिंग, ओके, तो उसको आर वी रीदिंग कर दिया, इसलिए यहाँ पे इन्वर्जन है। ओके, यहाँ पे मेटाफोर भी है इनडायरेक्टली, वो जो है उसको माला को कंपेयर कर रहा है, ओके, और उसको फूलों को कंपेयर कर रहा है, माला को कंपेयर कर रहा है दूसरी चीज़ों से, तो इसलिए यहाँ पे मेटाफोर भी है। ओके, एंटीथीसिस है, एंटीथीसिस तब होगा जब आप ऑर्डर को आ, पलट देते हो। ऑर्डर को मतलब जैसे यहाँ है ओल्ड एंड यंग, है ना, आना क्या चाहिए था वैसे पहले यंग आता है, यंग एंड ओल्ड, तो यहाँ इन्होंने उस वर्ड्स के ऑर्डर को पलट दिया, यंग बाद में यूज़ किया है, ओल्ड पहले, इसलिए यहाँ पे एंटीथीसिस है। इमेजरी है, स्प्राउटिंग अ शेडी बूंद, दिखाया गया है किस तरह से जो है वो आ, खिल रहा खिल रहे हैं पौधे, डेवलप हो रहे हैं, है ना, तो इसलिए यहाँ पे इमेजरी भी है।
मस्क रोज ब्लूम्स में फिर से इमेजरी आई है, माइटी डेड में फिर से इमेजरी है। ओके, ऐसे इमोर्टल ड्रिंक, इमोर्टल ड्रिंक यहाँ नेक्टर के लिए यूज़ किया गया है, इसलिए यहाँ भी मेटाफोर है। कुछ टिपिकल वर्ड्स यहाँ दे रखे हैं, bower, shady cool place, despondence, low spirits. जब आप बहुत लो सा फील करते हो, मूड आपका गिरा गिरा सा होता है, खराब से विचार आते हैं, ओके, तो दैट इज कॉल्ड डिस्पोंडेंसी, निराशा का भाव। डर्थ, शॉर्टेज, किसी भी चीज़ की कमी। पॉल हम बता चुके काफ़ी डिटेल में। डूम्स, मौजोलियम्स, जो जहाँ भी, अ, डेड बॉडीज़ को रखा जाता है, ओके, दफनाया हुआ होता है, तो उसको हम, अ, मौजोलियम कहते हैं। ऐसे ही कुछ, अ, अंडर, बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए यहाँ ये कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं। List the things beauty mentioned in the poem, है ना, कौन कौन सी चीज़ों से यहाँ, अ, पोएम में आपकी ब्यूटी मेंशन की गई है, तो हम बता चुके, आप खुद इसको देख लेना, इससे आपको और अच्छी तरह से समझने की समझ में आएगी पोएम। ऐसे ही list the things that cause sufferings and pain, सब एक जगह यहाँ दे रखे हैं तीन चार लाइंस में। What does the line therefore are we wreathing a flowery band to bind us to earth suggest to you, है ना। तो यहाँ पे ये यही सजेस्ट कर रहा है इस लाइन से कि हम जो है इस तरह से रोजाना जो सुबह की शुरू-, जो दिन की शुरुआत होती है उसी में फूलों वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, है ना। और फूल कहाँ से आ रहे हैं, धरती से आ रहे हैं, तो धरती से जुड़ाव अपना दिखाने के लिए, वो कनेक्शन दिखाने के लिए हम ऐसा करते हैं। तो, अ, धरती से कनेक्शन दिखा रहा है वो इसके द्वारा। What makes human beings love life in spite of troubles and sufferings, ना, तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो कि, अ, बहुत सारे ट्रबल्स और सफरिंग्स के बावजूद भी ह्यूमन बीइंग्स की लाइफ जो है उसको अच्छा बनाती हैं, है ना। तो वो ये सारी नेचर की चीज़ें यहाँ पे दिखाई दी, sun, moon, trees, old and young, है ना, या वही चीज़ें दिखाई हैं उसने। Why is grandeur associated with the mighty dead, इसके साथ माइटी डेड के साथ आखिरकार क्यों ग्रैंडियर, अ, दिखाया गया है, तो वो हम बता चुके हैं ना, उन्हीं की वजह से हम सांस ले रहे हैं खुली हवा में, उन्हीं की वजह से हमें आज़ादी मिली है, इसीलिए वो ग्रैंड काम करके गए हैं और इसलिए, अ, जो उनके डूम्स हैं वो ग्रैंडियर के प्लेसेस हैं। Do we experience things of beauty only for short moments और do they make a lasting impression on us? तो लास्टिंग इंप्रेशन ही देते हैं। What image does the poet use to describe the beautiful bounty of the earth? जो धरती है, धरती का जो, अ, इतनी सारी मतलब, अ, उसकी जो संपदा है जिससे कि ब्यूटी क्रिएट होती है, है ना, लगातार जो उसकी रीजनरेटिव पावर्स हैं ना, वो किस तरह से आ, किस इमेज के द्वारा पोएट दिखा रहा है? What image does the poet use to describe ना, क्या दिखा रहा है वो? तो वो यही है, सारे डैफोडिल्स खिल रहे हैं, है ना, क्लियर रिल्स हैं और ग्रीन वर्ल्ड दिखाया है, यानी घने जंगल दिखाए हैं, कूलिंग कवर्ट बन रहे हैं, है ना, और between the patchy places in the forest, है ना, वहाँ पे क्या है, मस्क रोज ब्लूम कर रहे हैं और इस तरह के सन मून है, ये सब मिल करके ब्यूटीफुल जो है धरती का जो बुंटियस नेचर है वो दिखा रहे हैं। ओके, तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Hope you would like the poem and if it is so don't forget to like and subscribe our channel. Okay, see you again in the next video. Till then keep studying, keep learning.